हलो दोस्तों सागत है आप सभी का इक वर्फर से MJP R.U. डेले नियोज में आज का मुद्ध हमारा की 15 दिसंबर से होने वाले एक्जाम में कोई भी टीचर्स अब सहोग नहीं करेंगे उसके साथ ही एक और नियोज भी है कि अब स्टुडेंट विन ने भी एनाउंस कर दिया है कि वाद दो दिन बाद एक बड़े लेवल पर अपना धरना प्रदर्शन करने वाले हैं अभी तक क्या चलू रहा था कि बरेली कॉलिज के टीचर्स ही और बरेली कॉलिज के आसपास के लोग ही इसके खिलाफ थे 15 दिसंबर वारी डेट के खिलाफ की इनुवस्टी ने 15 दि लेली और मरदवा समेत नौ जिलों के शिक्षक और विध्यारती आक्रोशित हैं सभी ने संयोक तरोप से परिक्षा का विरोत करने का लिए बदवार को अगर विश्विध्याले का प्रशाशन की होड़ से कोई परिक्षा का रेकर संचोदित नहीं गये तो ब्रसपतिवार कि इस पर डेट शेट में क्या चेंजिस किया जाएं ठीक है तो छे दिसमबर शाम को जो भी यानि आज की डिट में जो भी एक्जाम सेट डियूल में चेंजिस होते हैं तो वो हमारे चैनल से आप लोगों को इंफॉर्म की जाएंगे लेकिन अभी के लिए आप इतना याद रख दिये हैं और कुछ सब्जेक्ट भी इसमें नहीं जोड़े गए हैं ठीक है टेंटिटेव एक डेट शेट इनवस्टी ने जारी की थी जिस पर सिर्फ विचार मांगे गए थे कि क्या ये डेट सही है या नहीं है ठीक है तो विचारों के सामने सभी लोग आप देखी बना कराके आप जनवरी में एक्जाम कराओ विंटर विकेशन के बाद ठीक है इधर यूनिवस्टी का यह कहना है कि अगर हमने यह एक्जाम डेट स्विट 15 दिसमबर से नहीं सेट की और 20 जनवरी तक नहीं खतम की एक्जाम तो आने वाले इलेक्शन में फिर दिक्कत आए कि बात यह है कि इलेक्शन भी होने हैं जो आपके इलेक्शन शुरू हो रहे हैं मार्श अप्रेल में होंगे आप जान नहीं रहे होंगे कि जहां पर पूटर राइट डिकाट बनाए जा रहे हैं नए इस स्टुडेंट की जो 18 साल कम्प्रेट कर चुके हैं ठीक है तो इन सभी चीजों को देखते हुए उनिवस्टी ने फिलाल तो मना कर दिया है कि 15 दिसंबर डिट हटेगी नहीं लेकिन इसमें चेंजिस किये जाएंगे ठीक है चेंजिस क्या होंगे वो आज शाम को 6 दिसंबर को आपको हम अपनी चैनल से इंफॉर्म कर ही देंगे ठीक लेकिन अभी के लिए आप अपनी जो एक्जामनेशन की डिट है उसको आप 15 दिसंबरी मान के चलें ठीक है किसी भी अफ़वा में ये ना रहें कि आपके जनवरी में एक्जाम होंगे या फिर फरवरी में एक्जाम होंगे इन बातों में आप अभी के लिए ना रहें जब